C++ में function overloading और overriding के spoken tutorial में आपका स्वाकत है। इस tutorial में हम निमने सीखेंगे function overloading, function overriding। हम यह उधारणों की मदद से करेंगे। इस tutorial को record करने के लिए मैं उपयोग कर रही हूं function overloading के परिचे के साथ शुरू करते हैं। function overloading का मतलब है दो या अधिक functions समान नाम रखते हैं। arguments की संख्या और arguments के data type भिन होंगे। जब एक function call होता है तो यह argument की सूची के अधार पर चुना जाता है। अब एक उधारण देखते हैं। मैंने editor पर code पहले ही type कर लिया है। इस program में हम addition operations क्रियान विद करेंगे। ध्यान दे हमारी file name overload.cpp है। मैं अभी code समझाऊंगी। यह iostream हमारी header file है। यहां मैं std name space प्रयोग कर रही हूँ। फिर हमारे पास int की तरहां परिवाशित add function है। इसमें हमने तीन arguments पास किये हैं। int a, int b और int c. फिर हम तीन numbers का addition क्रियान विद करते हैं। और हम value return करते हैं। यहां हम function add overload करते हैं। यह float की तरहां घोशित किया गया है। हम दो arguments float d और float e पास करते हैं। फिर हम दो numbers पर addition operation करते हैं। यह हमारा main function है। function main में हम bin arguments के साथ add function घोशित करते हैं। फिर हम variables घोशित करते हैं। यहां हम user से integer values लेते हैं। फिर हम तीन arguments के साथ function add call करते हैं। और परिणाम को variable sum में संचित करते हैं। यहां हम परिणाम को print करते हैं। अब यहां हम user से floating point numbers लेते हैं। फिर हम दो arguments के साथ add function call करते हैं। और यहां हम sum print करते हैं और यह है हमारा return statement है अब हम program निश्पादित करते हैं अपने keyboard पर एक साथ control, alt और T की जबा कर terminal window खोलें निश्पादित करने के लिए type करें g++ space overload dot cpp space hyphen o space over एंटर दबाएं टाइप करें dot slash over एंटर दबाएं एंटर 3 integers प्रदर्शित होता है मैं 10, 25 और 48 एंटर करूंगी आउटपुट इस प्रकार प्रदर्शित होता है sum of integers is 83 अब हम देखते हैं enter two floating point numbers मैं 4.5 और 8.9 एंटर करूंगी एंटर दबाएं आउटपुट इस प्रकार प्रदर्शित होता है sum of floating point numbers is 13.4 अब हम function overriding देखेंगे अब अपनी slides पर वापस जाते हैं base class function को derived class में पुना परिवाशित करना derived class function base class function को override करता है लेकिन pass किये हुए arguments समान है और return type भी समान है अब एक उधारन देखते हैं यहाँ function overriding का एक उधारन है ध्यान दे हमारा file name override.cpp है अब पूरे code को समझते हैं यह iostream हमारी header file है यहाँ मैं std name space प्रयोग कर रही हूँ फिर हमारे पास class arithmetic है इसमें हमने protected की तरह integer variables घोशित किये हैं फिर हमारे पास public की तरह घोशित function values हैं इसमें हमने दो arguments int x और int y पास किये हैं फिर हमने value a और b संचित की यहाँ हमारे पास operations की तरह virtual function हैं इसमें हम दो numbers add करते हैं और sum print करते हैं यहाँ हम class बंद करते हैं अब हमारे पास derived class की तरह class subtract है यह base class arithmetic को inherit करता है इसमें हम दो numbers के difference की गर्णा करते हैं और difference print करते हैं अब हमारे पास multiply की तरह एक unnerived class है यह भी base class arithmetic को inherit करता है इसमें हम दो numbers के product की गर्णा करते हैं और product प्रदरशित करते हैं फिर हमारे पास class divide है यह भी base class arithmetic को inherit करता है इसमें हम दो numbers के division की गढ़ना करते हैं और हम division प्रदर्शित करते हैं ध्यान दें, function का return type समान है और pass किये हुए arguments भी समान है यह हमारा main function है इसमें हम class arithmetic का एक object P बनाते हैं अरित class arithmetic का pointer है फिर हमारे पास class subtract का subt object है class multiply का mult object और class divide का divd object अब यहाँ P को अरित के address पर set किया जाता है फिर हम function values में arguments 30 और 12 पास करते हैं अब हम function operations call करते हैं यह addition operation करेगा यहां हम subt को अरित के address पर set करते हैं और हम arguments 42 और 5 पास करते हैं हम function operations को दुबारा call करते हैं यह दो numbers का subtraction करेगा अब हम mult को अरित के address पर set करते हैं और हम arguments 6 और 5 पास करते हैं हम function operations call करते हैं यह दो numbers का multiplication करेगा अंत में हम divd को अरित के address पर set करते हैं और हम arguments 6 और 3 पास करते हैं अब हम operations function call करते हैं यह दो numbers का division करेगा और यह हमारा return statement है अब program निशपादित करते हैं अपने terminal पर वापस आते हैं g++ space override dot cpp space hyphen o space over 2 enter the bind टाइप करें dot slash over 2 enter the bind output इस प्रकार दिखता है addition of two numbers is 42 difference of two numbers is 37 product of two numbers is 30 और division of two numbers is 2 अब अपनी strides पर वापस जाते हैं अब overloading और overriding के बीच अंतर देखते हैं overloading inheritance के बिना हो सकती है overriding होती है जब एक class दूसरी से inherit की जाती है overloading में arguments और return type भिन होने ही चाहिए overriding में arguments और return type समान होने ही चाहिए overloading में function के नाम समान होते हैं लेकिन यह उनको pass किये गए arguments के आधार पर भिन व्यभार करता है overriding में function का नाम समान होता है derived class function base class से भिन operations क्रियानवित कर सकता है इसको साराशित करते हैं इस tutorial में हमने सीखा function overloading उधारन int add तीन भिन arguments के साथ और float add दो भिन arguments के साथ function overriding उधारन virtual int operations और int operations समान arguments और समान return टाइप के साथ functions और दोनों के बीच अंतर एक नियतकारे में एक program लिखें जो function overloading प्रियोग करके rectangle, square और circle के area की गणना करें निमने link पर उपलब्द वीडियो देखें यह spoken tutorial project को साराशित करता है अच्छी bandwidth ना मिलने पर आप इसे download करके देख सकते हैं spoken tutorial project team spoken tutorials को उप्योग करके कारेशालाइन चलाती है online test पास करने वालों को प्रमान पत्र देते हैं अधिक जानकारी के लिए एक रपया contact at spoken-tutorial.org को लिखें spoken tutorial project talk to a teacher project का हिस्सा है ये भारत सरकार के MHRD के ICT के माध्यम से रस्ट्रिय साक्षरता मिशन द्वारा समर्तित है इस मिशन पर अधिक जानकारी नेमने लिंक पर उपलब्द है IIT Bombay से मैं श्रतियार आपसे विदा लेती हूँ हमसे जुणने के लिए धन्यवाद कर दो